हमारे एक सब्सक्राइबर ने railway के लेवल वन पोस्ट का Joining letter हमें भेजा है और उन्होंने हमसे कहा है Joining letter किस प्रकार से फिल किया जाए, आप इस पे एक सेपरेट वीडियो बनाइए। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि Joining letter किस प्रकार से भरा जाता है और चलिए जानते हैं हम लोग कि किस तरह से उसको फिलअप करना है, क्या क्या सावधानियां बरतनी है। दोस्तों, यही वो Joining letter है और उनको तेरह तारीख के डेट में उनको Joining letter यह प्राप्त हुआ था। तेरह तारीख को जो रोजगार मेला लगा था उसी में इनको यह Joining letter प्राप्त हुआ। तो सबसे पहले यहाँ पर भी अगर खाली आप लोगों को मिल रहा है तो अपना अपना नाम लिख लेना है, उसके बाद पिताजी का नाम लिखना है, उसके बाद विलेज लिखना है, यहाँ पर पिन कोड भी जरूर लिखना है और इन्होंने मोबाइल नंबर भी लिख दिया है तो आप लोग भी मोबाइल नंबर लिख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जो पोस्ट आप लोग को मिला है वो पोस्ट यहाँ पर लिखना है। स्पेस यहाँ पर बहुत कम है और कम ही जगह में आप लोग लिख दीजिएगा जो भी लिखना है, शॉर्टकट लिखिएगा आप लोग। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। उसके बाद दोस्तों Joining letter में सबसे पहला जो फॉर्म है, कौन सा फॉर्म है, प्रमाणीकरण फॉर्म। तो इसमें सभी आपसे डिटेल्स जो भी है वो मांगता है। सबसे ऊपर यहाँ पर आप लोगों को एम्प्लॉयमेंट नंबर लिखना है, उसके बाद आप लोगों को क्या पोस्ट मिला है वो पोस्ट यहाँ पर लिख लेना है। उसके बाद यहाँ पर रोल नंबर लिखना है। आपका कैटेगरी नंबर क्या है, जैसे कि सत्रह में से कौन सा कैटेगरी नंबर आपका यहाँ पे मिला हुआ है वो भी यहाँ पर लिखना है। उसके बाद आप लोग को एक यहाँ पर फोटो चिपकाना है। उसके बाद हम लोग नीचे आते हैं, नीचे क्या क्या भरना है, तो नीचे आप लोग को यहाँ पर नाम भरना है। ए, सबसे पहले आप लोग को यहाँ पर नाम भरना है, तो नाम भरने में आप लोग गलती मत कीजिएगा। यहाँ पर सर नेम रहेगा, सर नेम किसी का सिर्फ कुमार रहता है। मेरा जैसे नाम है रामबाबू कुमार गुप्ता, तो सबसे पहले मैं यहाँ पर गुप्ता लिखूंगा। उसके बाद यहाँ पर नाम अपना रामबाबू कुमार लिखूंगा। यहाँ पर मान लीजिए किसी का नाम सिर्फ रामबाबू कुमार है तो यहाँ पर वो कुमार डालेगा, उसके बाद वो अपना नाम यहाँ पर डालेगा। उसके बाद यहाँ पर वर्तमान पता भरना है, तो यहाँ पर वर्तमान पता लगभग लगभग सबका जो परमानेंट एड्रेस है वही यहाँ पर रहेगा। तो जो आपका परमानेंट एड्रेस है वही लिख सकते हैं, वरना यदि कोई वर्तमान आपका पता हो तो वो भर सकते हैं, लेकिन अधिकतर छात्र यहाँ पर वो परमानेंट एड्रेस ही भरेंगे। तो सेम यहाँ जो चीज़ आप एड्रेस भरिएगा, उसके बाद यहाँ पर फिर यहाँ पर लिखना है, सेम वही चीज़ भरना है यहाँ पर, यहाँ पर आपका फिर वहाँ पे आपका परमानेंट जो जहाँ गांव है उसका यहाँ पर डालना है। उसके बाद आगे पूछ रहा है पाकिस्तान का मौलिक निवासी हो तो उस देश में पता और भारत में प्रवास की तारीख बताएं। तो ऐसा कुछ नहीं है, तो आप लोगों को यहाँ पर ऐसे डॉट मार देना है। उस, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जब विदेश में आप रहे हैं तो आपको यहाँ पर डिटेल्स डालना है, कब से कब तक आप विदेश में रहे हैं। अगर नहीं रहे हैं तो ऐसे पूरा ऐसे खाली कर दीजिएगा। उसके बाद उसके बाद यहाँ पर पाँच नंबर में आप लोग को है पूरा फैमिली का यहाँ पर, जैसे कि यहाँ पर आपके पिताजी का नाम डालना है और उसके बाद आपके पिताजी का राष्ट्रीयता क्या है, इंडियन। उसके बाद आपका पिताजी का जन्म स्थान क्या है, तो सिर्फ गांव का नाम यहाँ पर डालिएगा, पूरा एड्रेस डालने की जरूरत नहीं है। उसके बाद पेशा, अगर नौकरी करते हैं तो नौकरी यहाँ पर लिख दीजिएगा, पद नाम और कार्यालय यहाँ पर लिख दीजिएगा। अगर नहीं है ऐसा, ऐसा कुछ नहीं है तो सिर्फ आप किसान लिख सकते हैं। अगर किसान, अधिकतर छात्र किसान के ही बेटे रहते हैं तो यहाँ पर आप लोग फार्मर लिख सकते हैं। उसके बाद वर्तमान डाक का पता, उनका आपके पिताजी का वर्तमान डाक का पता यहाँ पर लिखना है। तो जिस गांव में आपके पिताजी रहते हैं उसी गांव का यहाँ पर एड्रेस डालना है। तो ये इसको भी बिल्कुल शॉर्टकट में लिखना है, ज़्यादा स्पेस नहीं दिया हुआ है। उसके बाद घर का स्थायी पता, तो यहाँ पर घर स्थायी पता आप लोगों को लिख देना है। तो लगभग लगभग सबका स्थायी पता और वर्तमान पता एक ही होगा, अगर कुछ चेंज होगा तो आप लोग बदल के लिखिएगा। उसके बाद जिस जो जो मैं बताया हूँ वैसे ही आपके माता जी का यहाँ पर लिखना है, यहाँ से वहाँ तक पहले नाम लिखना है, उसके बाद इंडियन, उसके बाद जन्म स्थान लिखना है, उसके बाद नौकरी है कि नहीं है, तो अगर नहीं है तो गृहिणी लिखिएगा या हाउस वाइफ। उसके बाद वर्तमान पता या और परमानेंट पता। उसके बाद पत्नी के बारे में, पत्नी अगर शादी आप लोग हो गई है तो पत्नी का भी यहाँ पर डिटेल्स डालना है। तो पत्नी का भी जैसे जैसे बताया हूँ आप लोग वैसे वैसे यहाँ पर डाल दीजिएगा। उस, उसके बाद भाई का भी यहाँ पर डालना है, तो आपके जितने भी भाई हैं सबका यहाँ पर डिटेल्स आप लोग डाल सकते हैं। यहाँ पर आपके जितने भी भाई हैं सभी का आप लोग यहाँ पर डिटेल्स डाल सकते हैं। उसके बाद आप लोग नीचे आइएगा, बहन का भी यहाँ पर डिटेल्स डालना है आप लोग को। इस फॉर्म को भरने का मतलब है कि सारी जानकारी आपके फैमिली के बारे में railway जानना चाहता है, तो इसको आप लोग सही सही भरिएगा। उसके बाद नीचे आते हैं, यदि आपके पुत्र और पुत्रियां विदेश में अध्ययन करते हैं तो उनका विवरण दीजिए। तो अधिकतर लोग का पुत्र पुत्री तो विदेश में अध्ययन नहीं करता होगा, यहाँ पर क्रॉस लाइन ऐसे खींच देना है बस। उसके बाद नीचे आते हैं तो यहाँ पर इंडियन लिखना है। उसके बाद आपका यहाँ पर जन्म का तारीख क्या है वो लिखना है हुआ है, अभी तक आपका एज कितना है, 28 साल है कि 29 साल है, उसको लिखना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैट्रिक उत्तीर्ण होते समय आपका आयु कितना था। बहुत से छात्र हैं जो 16 वर्ष की अवस्था में मैट्रिक पास कर जाते हैं, तो 16 या 17 जो भी हो आप लोग यहाँ पर लिखिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपका जन्म स्थान, जिला, राज्य, गांव का नाम लिख दीजिएगा, गांव हो जो जो भी हो। उसके बाद आप लोग जिला लिखिएगा, उसके बाद राज्य लिखिएगा, उसके बाद आपका जिला व राज्य, तो यहाँ पर जिला और सिर्फ राज्य, जैसे कि मेरा है पश्चिमी चंपारण और बिहार लिखूंगा, इतना ही लिखना आप लोग को। यहाँ पर आप ग नंबर में आप लोग को लिखना है आपके पिताजी पहले किस जिले और राज्य में रहते थे। अगर नहीं होंगे तो सेम टू सेम वही लिख देना है जो अभी वर्तमान में रह रहे हैं।
उसके बाद आपका धर्म, यहाँ पर जो आपका धर्म हो वो धर्म लिखिएगा। उसके बाद आप अनुसूचित जाति के हैं या नहीं, अगर है तो हाँ लिखिए और नहीं है तो नो लिख दीजिए सिर्फ। तो यदि हाँ है, कौन सा जाति है वो लिखना है। उसके बाद आगे क्या है, यहाँ पर लिखना है आप लोगों को कि पंद्रह वर्ष के बाद आपने कहाँ कहाँ पढ़ाई किया है, सब कुछ यहाँ पे लिखना है। तो यहाँ पर कॉलेज का नाम बोला है, उसका प्रवेश की तारीख, छोड़ने की तारीख, उत्तीर्ण परीक्षा है। मान लीजिए पंद्रह वर्ष के बाद आप लोग टेंथ किए हैं तो यहाँ पर टेंथ लिख करके कॉमा दे दीजिएगा, उसके बाद स्कूल का नाम लिख दीजिएगा। उसके बाद प्रवेश करने की तारीख उसमें और छोड़ने की तारीख, उसके बाद उत्तीर्ण परीक्षा, जिस साल आप परीक्षा पास किए हैं सिर्फ ईयर डालिएगा। वैसे ही आप लोग को यहाँ नीचे करते जाना है, जो भी आप पढ़ाई किए हैं सब कुछ यहाँ पर लिख नीचे लिख देना है। उसके बाद ग्यारह नंबर में आप लोगों को क्या भरना है कि आप लोग पहले कहाँ जॉब करते थे उसका यहाँ पर पूरा डिटेल्स डालना है। तो यदि आप लोग जॉब करते थे तो सब कुछ डालना है, कब से कब तक आपने वहाँ जॉब किया, पद नाम क्या था, वेतन नियुक्ति का स्वरूप क्या था, उसके बाद नियुक्ति का नाम और पता, उसके बाद पूर्व नियुक्ति को छोड़ने का कारण, जो आप छोड़े उसको वो छोड़ने का यहाँ कारण भी लिखना है। तो आपने जहाँ जहाँ पहले जॉब किया है गवर्नमेंट जॉब, वो गवर्नमेंट जॉब यहाँ पर आप लोग को दर्शाना है। अगर नहीं किए हैं तो इसको आप लोग खाली छोड़ दीजिएगा। उसके बाद यदि आप लोग जॉब वगैरह में नहीं किए हैं पहले तो इसको भी आप लोग को खाली छोड़ देना है। उसके बाद दोस्तों पूछ रहा है कि आप किसी समय गिरफ्तार किए गए हैं, तो अगर गिरफ्तार किए गए हैं तो हाँ भरना है और नहीं है तो नहीं। उसके बाद क्या आप किसी समय अभियोजित हुए हैं? नहीं। उसके बाद क्या किसी समय आप हवालात में रखे गए हैं? नहीं। उसके बाद क्या आप किसी समय प्रतिबंधित किए गए हैं? नहीं। क्या आप किसी, क्या आप पर किसी न्यायालय द्वारा जुर्माना लगाया गया है? नहीं। क्या आप पर किसी न्यायालय द्वारा किसी समय किसी अपराध के लिए दंडित हुए हैं? नहीं। उसके बाद क्या आपको किसी विश्वविद्यालय से अन्य शैक्षणिक प्राधिकारी या संस्था ने कोई परीक्षा देने से बहिष्कार किया है? तो नहीं। अगर ये सब नहीं है तो नहीं भरिएगा, हाँ है तो हाँ भरिएगा। हाँ भरिएगा तो आगे आप लोगों को इसका डिटेल्स भी देना पड़ेगा। क्या आपको किसी समय रेल भर्ती बोर्ड या लोक सेवा आयोग ने उनकी परीक्षा देने या उनके चुनाव में बैठने से रोका है? नहीं। अगर नहीं है तो नहीं भर दीजिएगा। उसके बाद इस इस प्रमाणीकरण फॉर्म को भरते समय क्या किसी न्यायालय में आपके विरुद्ध कोई अभियोग चल रहा है, केस वगैरह चल रहा है क्या? तो नहीं चल रहा है तो नहीं भरिएगा। अगर चल रहा है तो हाँ भरिएगा, लेकिन आप लोग को आगे इसका देना पड़ेगा डिटेल्स। सबका अगर नहीं नहीं है तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। अगर हाँ जहाँ है तो आप लोग को यहाँ नीचे डिटेल्स देना पड़ेगा और थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है। बता बारह नंबर बताया जा रहा है, ऊपर आपने किसी भी का भी आंसर हाँ दिया है तो उसका यहाँ पर डिटेल्स लिखना है। मैंने पहले ही कहा है, अगर किसी का अगर आंसर आपके पास हाँ है तो उसका यहाँ पर डिटेल्स आप लोग को डालना है। प्रत्येक प्रश्न का उत्तर देते समय मान लीजिए आपका इस, इसका आंसर नहीं है, नहीं है तो यस वालों को काट दीजिएगा।
ऐसे काट दीजिएगा। फिर उसके बाद यहाँ इसका आंसर नो है तो यस वाले को काट दीजिएगा, ऐसे करना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ दो आदमी का नाम डालना है जो आपके बारे में जानते हो। तो यहाँ पर दो आदमी का, अपने गांव का ही किसी दो आदमी का नाम डाल दीजिएगा, वो किसी का भी नाम डाल सकते हैं जो आपको जानता हो बस। उसके बाद आप लोग को यहाँ पर अपना साइन करना है, गांव का नाम लिखना है और डेट लिखना है, बस इतना करना है। उसका फिर आगे बढ़िए। अब दोस्तों यहाँ पर आइडेंटिटी सर्टिफिकेट बनाने का आ गया। आइडेंटिटी सर्टिफिकेट आप लोग किस प्रकार से बनाना है, तो आप लोग किसी भी राजपत्रित अधिकारी, वह केंद्र का हो या राज्य का हो, उससे आप लोग साइन करवा सकते हैं। यहाँ बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है, आप लोग पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर आपका नाम रहेगा, उसके बाद आपके पिताजी का या माताजी का नाम रहेगा, उसके बाद पिछले कितने वर्षों से जानता हूँ। मान लीजिए किसी का पोस्टिंग हुआ है एक साल, तो एक ही साल वो भरेंगे, क्योंकि वो जाहिर सी बात है कि एक ही साल से वो पोस्टेड है तो एक ही साल से आपके एरिया में है तो एक ही साल से आपको जान रहे होंगे। तो इसीलिए आप लोग जब तक वो नहीं भरते हैं तब तक आप मत भरिएगा। साइन कराने के बाद ही यहाँ पर आप लोग भरिएगा। यहाँ पर अगर वो नहीं भरते हैं तब भर दीजिएगा। यहाँ पर उनका साइन रहेगा, किनका साइन रहेगा, जिनसे आप करा रहे हैं, ये पहचान पत्र बनवा रहे हैं, उनका साइन रहेगा, एक मोहर रहेगा, उसके बाद यहाँ पर प्लेस रहेगा और दिनांक रहेगा। आपका आइडेंटिटी सर्टिफिकेट तैयार हो गया। इसको कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना है, यह कार्यालय में भरा जाएगा। सात, पेज नंबर सात है, ये सब कार्यालय में भराएगा। इसी तरह आप लोग खाली छोड़ दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आ गया कैरेक्टर सर्टिफिकेट आप लोग किस प्रकार से बनवाना है। तो सबसे पहले आप लोग को आप लोग को एक फोटो चिपकाना है। फोटो चिपका करके गजेटेड ऑफिसर से यहाँ पर आप लोग को अटेस्टेड करवा लेना है यहाँ पर। उसके बाद अपना यहाँ पर नाम लिखना है, आपके पिताजी का नाम लिखना है और इसको अभी भी खाली छोड़ दीजिएगा। जब साइन वगैरह हो जाएगा तो आप लोग यहाँ भरिएगा। उसके बाद यहाँ पर भी आप ही का नाम रहेगा। उसके बाद सबसे पहले आप लोग कहाँ जाना है, स्कूल, जहाँ आप लास्ट पढ़ाई किए हैं। मान लीजिए बहुत से छात्र ये है लास्ट पढ़ाई आईटीआई किए हैं, तो आईटीआई में जा करके वहाँ पर प्रिंसिपल से आप लोगों को साइन करवाना है। यहाँ पर साइन करा के मोहर करवा लीजिएगा। उसके बाद आप लोगों को जाना है मजिस्ट्रेट या डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास जाना है या सब डिविजनल मजिस्ट्रेट से जाना के पास जाना है। तो इसके लिए आप लोगों को थोड़ा सा परेशानी हो सकता है, यही पर मेन समझने वाली बात है, क्योंकि बहुत सारे लड़कों को ये समझ में नहीं आता है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले एसपी कार्यालय से जो एक करेक्टर सर्टिफिकेट जारी होता है, एसपी कार्यालय में फॉर्म भरिएगा, उसके बाद आपका जो थाना है थाना में जाता है, थाना से वेरीफाई होके वापस आता है, फिर वह करेक्टर सर्टिफिकेट जारी किया जाता है। वह करेक्टर सर्टिफिकेट लेकर के आप पहुंचिएगा इनके पास, किसके पास, एसडीओ के पास या डीएम के पास, ठीक है। अपने जिला के एसडीओ के पास पहुंचिए चाहे डीएम के पास पहुंचिए। तो वहां पहुंच करके आप लोग वो कैरेक्टर सर्टिफिकेट भी इसके साथ एक जीरोक्स लगाइएगा। उसके बाद वो आसानी से साइन कर देंगे। लेंगे तो यहाँ पर ऑफिस सील आप लोग जरूर लगाइएगा, गोल रहता है, राउंड रहता है, बिल्कुल गोल रहता है, वो वाला सील यहाँ पर जरूर लगवाइएगा। उसके बाद हम लोग नीचे आते हैं, इसको आप लोग समझ गए होंगे। उसके बाद कास्ट सर्टिफिकेट बनवाना है, तो कास्ट सर्टिफिकेट आपका जो वेरिफिकेशन में बनवा के ले गए थे वही चलेगा, आप लोगों को कास्ट सर्टिफिकेट दूसरा बनवाने की जरूरत नहीं है। उसके बाद ओबीसी सर्टिफिकेट जो है, ओबीसी सर्टिफिकेट भी वैसे ही है जो आपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में बनवा के ले गए थे, वही आपका चलेगा, अभी दोबारा बनवाने की जरूरत नहीं है आप लोग को। इस प्रकार से आप लोग को ये सब भरना है। यहाँ पर एनपीएस का भी फॉर्म यहाँ पर दिया हुआ है, एनपीएस का भी फॉर्म आप लोग भर लीजिएगा, जितना भराएगा उतना भर लीजिएगा। उसके बाद आप लोग डिवीजन में ही जाकर भरिएगा। <clears throat> Video बहुत लंबी हो गई है और भी कुछ छूट गया है तो आप लोग कमेंट कीजिएगा। उम्मीद करता हूं कि आप लोग को सही जानकारी मिल गई होगी कि आप लोग का अपना Joining letter किस प्रकार से फिल करना है। मिलते हैं आपसे नई वीडियो में। जय हिंद।